खुद को कभी बिखरने मत देना। लोग तो अक्सर टूटे हुए मकान की ईंट तक ले जाते हैं। अमेरिका में एक अपराधी को मृत्युदंड दिया गया। ये मृत्युदंड पहले फांसी के रूप में दिया जाना था, लेकिन इसके प्लान में कुछ बदलाव करके अब दुनिया की सबसे ज़्यादा जहरीले सांप से डसवा कर उस अपराधी को यह मृत्युदंड देना था। मृत्युदंड की तारीख आई, अपराधी को लाया गया और दुनिया की सबसे ज़्यादा जहरीले सांप को भी लाया गया। अपराधी ने देखा कि जहरीला सांप उसकी ओर कदम बढ़ा रहा है। अब प्रशासन ने अपने प्लान में कुछ बदलाव किए और अपराधी के मुँह पर एक काला कपड़ा बाँध दिया गया। काला कपड़ा बांधने के बाद अपराधी के हाथ में बड़ी बड़ी दो दो सुइयाँ पूरे ही ज़ोर से चुभा दी गई। अपराधी को जैसे ही ये सुइयों की चुभान महसूस हुई, वो हिलने लगा। वो हिलने लगा और सिर्फ़ डेढ़ मिनट में उसकी मृत्यु हो गई। डॉक्टर को बुलाया गया ये जानने के लिए कि इस अपराधी की मृत्यु कैसे हुई। डॉक्टरों ने अपनी जाँच पूरी की और पता किया कि सांप के डंक से जो पीड़ा होनी थी, उससे भी ज़्यादा पीड़ा इसकी मस्तिष्क के विचारों में पहले ही उत्पन्न हो चुकी थी और उसने सांप से भी दस गुना ज़्यादा जहर उसके शरीर में प्रोड्यूस कर चुका था और उसी जहर के चलते इस इंसान की मृत्यु हो गई। कहानी का मतलब यह है कि इंसान की परिस्थिति इंसान को तोड़ती, कमज़ोर नहीं बनाती है, जितनी उसकी मनोस्थिति, उसकी परिस्थिति से पहले ही इंसान को खत्म कर देती है, उसे तोड़ देती है। दोस्तों, जब तक आपको सफलता ना मिल जाए तब तक पीछे मुड़कर मत देखिए। ज़्यादा लोग सफलता मिलने के पहले ही अपना मैदान छोड़कर चले जाते हैं। ज़िंदगी में बड़े बड़े फैसले लीजिए, सोचा समझा रिस्क लीजिए और एक बार फैसला ले लो तो पीछे मुड़कर मत देखो, क्योंकि जो लोग बार बार पलट कर देखते हैं वो इतिहास कभी नहीं रचते। ऐसे इंसान की मृत्यु इसलिए हुई क्योंकि कभी भी परिस्थिति आपको इतना कमज़ोर नहीं बनाती जितनी आपकी मनोस्थिति, आपकी सोच, आपके विचार आपको कमज़ोर बना देती है।